कोई राजनीती नी होई गे देचे और मैं जिन्ने भी राजनीती करने वाले ने उन्दानू करना थू तड़े ने लाड़ा के तुसी करने चोक के उन्दानू लागे ओ दिल्ली कमेटी ना फर्ज बंदा सी कि वो पुलिस वाले ने खिलास 307 परचा तरज करना दी अगर सर से वले साथी तरण एफ फिर कोई कलाम ओला करनी पोशच किती जवे इननू नगया किता जवे एवन पंजाबी निडर निरपाक ते नमी सोच मैं तो अड़ादो सोंस होतातला के हाजर हैं खरियां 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 ते बैच गल कर देयां जी दिली दे बैच एक सिख वीर ते उसने लड़के नालगोई कोटमार नू लेके कोट मारदा एक मामला इन्ना की वद चुका है कि होन हर एक दी जबान दे उपर दिली दी एक कटना जड़ी है उस दी नकेदी जड़ी है वो चल रही है दारसल काभी दिना तो एक हलक है रही सगे की एस कटना नू राज नीते कट तोल नहीं देनी चाही दी राज नीती तो प्रेरित एक कटना नहीं होनी चाही दी लेकिन है इस कट्रन लेके हुन पूरी तरह जड़ी राज नीती है वो गर्मा चुकी है और सिख आगवा ने बकैदा तोरते दिल्ली दे सिख आगवा ने मनजिंदर सिंग सिर्षा जो की दिल्ली गुर्दारा प्रवंद कमेटी दे बताओर परदान अपनियां सेवामा दे रहे ने उन्हा दे उपर लगा रही है गंबीर इल्जाम गुर्दीप सिंग मिंटू ने तैथु तक कह देता है कि मंजिंदर सिंग सिरसा पीड़त परिवार दे कर जाके पुलीस दिनाल समझाता करवाण बेच लगे होए ने और यानी कि पुलीस दा दलाल बन चुका है जी मंजिंदर सिरसा और उन्हाने गल बिलकुल साब कर देती ह है कि असी पोखड ताल शुरू करन बाड़े यां जड़े जड़े मेरे भीर इस पोखड ताल दे विच शरीक होना चौंदे आए ओ आके साधिनाल बैठ सकते गुर्दीप सिंग मिंटू ते उना दे होर सिख आगू वीरा ने की कहा तुसी खोद सुन सकते हो जैस्तना की मै परिवार दे करो हो कि आखे बठी है मैंनों बड़े अफसोस ना कहना है पहरे कि उत्ते जाके सानु पता लग गया कि मंजिंदर सिंग सिरसारी टीम उस परिवार नू उत्थों पुलिस हैड़े कवार्टर लाके गेने और सानु है सूतना तो पता लग गया कि कि किते ना कि दिली कमिटी इस केस नो दुबां दे चकर चे लगई यह अनारा कंपरो मैज करांदे चकर चे लगई है लेकिन मैं दस कमिटी नोँ आप दे रही कि दिल्ली कमिटी करा देगी और कंपरो मैज बिलकुल नहीं क्योंकि उन्हां में साथे कारा थे हमला कीता है उस सेखरे केस पुटे गेने और यह पगड़ी लाई गई गये मैं साथ दादना चना कि अगर काल तक और पूल्स वाले आंनु डिस्मिस ना किता गया मारे कनूनी कारवाई ना किती गई तो मैं एस देवासे पोखड दाल पड़ान जद तक और परिवार मुन नहीं मिलेगा और मैं कि तबेंती साल इंतिजार नहीं कर सब्दा हो चुरासी्टी साल होगे ने मैं तिमें देनि करना इसमेड़ उत्ते कि जड़ा जड़ा बंदा साड़े नाले दास कल पोखड का आलते जेल लोड़ दते बठेगा मैं दास देना जड़ा मेरा वीरे लड़ाई दे साड़े नाले उस समय उत्ते जरूर बंचे मेरे नाली कबाल सेंग भी पोखड दालते बठेंगे मिंटु जी भी नाल बठेंगे और जेद बन्डा मेरे नालोटे बना तना मैं निश्चीत काल जटत टक कुणा नुँ इंसाव नहीं मिलेगा परिवार नुँ जटत टक से ख कौन नुँ इंसाव नहीं मिलेगा अंजर आप परिवार भी संधयोता कर ले लेकिन असी इस वी संधै कर तरह नु बिकुल त्यार सब्सक्राइब कर दो कोई राजनीती नहीं होई गिये और मैं जिनने भी राजनीती करन वाले ने उन्दानों करना थू ताड़े लाणा के तुसी करें चुक करना नू लागयो दिल्ली कमेटिया फर्च बंदा सी कि यह पुलिस वाले ने सब्सक्राइब करना थे खिलास 307 पर्चा तरज करना थी और अपनी जिल्ली कमेटिया लेडर पैड़े लेके रंदी ना कि अन्दान चुक गत्थे लेके रंदी एक साब पता है सानू सुत्रा नपराला लगेगे कंप्रोमाइज करां दे माल का ज़जवाती हो कि इसना बोल हैं लेकिन मैं गल्दास देना कि काले सी पोखड़ तालते बैठांगे ते निश्चित काल बैठांगे मैं हुने मेरे वीर जजबाती हो गया सी मैं इंका जी नो एक बेंती करां तो अड़े जजबाता दे नाल गुरदीब सिंग मिट्व की अकबाल सिंग की पूरा पंथ खड़ाए ए मामला होन उस पर वार्दा नहीं रह गया क्यों इथे ककारां दे उते हमला होया है ते एक कक कारां दे उते हमला हुए है कि किसे कीमत बर्दास नहीं किता जाएगा हर्मीज सिंग पिंका जी आशी तो अड़े नाल डट के खड़े हां दूसरी बेंती मैं मैं जिवे मैं रात रूं मैरी मिससंज अडमिड सी होस्पिटल मैं रात नहीं नहीं पहुंच सकया पर्दान सा बंदी होए मैं यह बेंती पंथ वलों हाथ जोड के बेंती करना चोना कि रात नूं मैं वीडियो देखदा सी ते मेरे मन नुश्कून मिले आ सी कि पंथ एक जगा कठा हो गया है और मैं वदाई देती सी कि भई सरसा जी सरना साब और जर्नेल सिंग जी तुसी वदाई दे पा सब्सक्राइब करना चोना मेरी बेंती श्रोमनी गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी नूं भी है और क्योंकि ये दो जथे बंदियां सिखां दी जो सेर्मोर जथे बंदियां हन इस मामले नूँ जे तुसी किते पाल्टी दे वेच दहीं मदानी रड़क लेई जे तुसी किते इनू रफा दफा करन दी कोशिश कीती ते पहले ते तो अडे गाल पे आसी सरसे वाला साद ए उन नवा सियापा तो अडे गाल पह जाना जे पूरा पंठ कठा हो चुके हैं ए मामला हुड़ो दोनों प्योप उतरदा ना रहके पूरी कोम दा मामला बन चुके हैं जिमें मेरे तो पहले दस्यापिंका जी ने एक कारा दे उते हमला होया है ओ हमला किने किता हैं जिमें 84 दे तरबार साथे विच ब्लू स्टार अपरेशन वेले ओ फोज ने हिंदोस्तान दी फोज ने अमला किता सी एक भी साधे दिली दी फोर्स है एक दिली दी फोर्स ने साधे गुरून दे कारा दे उते हमला किता है मैं इस करके सारे पंठ नोग उपील करना चांचांध यह दिल्ली कमेटी ने किते अपड़ी चोधराट नू एस बीजेपी दी सरकार दे पैरावेच मताट एक दिता अगर उना दी चोलीच बैके कम्रों वैल कर दिता ते सडी कों नू कोई बचान वाला नहीं रह गया असी सारे नू सारे पंथ नू हत जोर के बेंती करदा और खास करके मैं प्रकाश सिंग बादल दे परवार नू एक ताड़ना करदा कि बादल साब त्वाडी नू मंत्री बन गी है तुसी राजपाग साब लो एक तरमदा मामला जे जे दे वेच जैदा दखल अंदाजी करके एनू रभा दभा करंदी कोशिश करोगे ते मेरा सत गुरू बड़ा ब्यांत जे पोधी मार तो डरो के बहुत प्यानक रूप लेड़ जारी है कोम एस वेले साथे हिर्दे जड़ेरे वलूंद्रे गेने मैं हत जोर के बेंती करना सारे पंथ नू सारा पंथ एक निशान सा कठा होके अगर सरसे वाले साथी तरह ए फिर कोई कलामला करंदी कोशिश कीती जावे ते नू नंगया किता जावे उलाचुका दी माफी वाईगुर जी का खाल्सा वाईगुर जी की फते बिल्कुल जी बिल्कुल पूरी तरह एकटना राज नीतिक रंगत देवेच लिप्त हो चुकी है और विखना एह होएगा के कदों सारे सिक्वीर एक मंच ते ही कठे हुन देया ते एस पीड़त परिवार नू मिलदा इंसाफ जेकर ए लोक इसे तरह एक खिलरे रहे ता मैं इन्हों नी लगदा के पीड़त परिवार नू किसे कसंदा कोई इंसाफ मिलेगा और पूरी पूरी जड़ी एकटना है ए राज नीतिदे वेची ही रोड़ गोल जाबेगी जे कर एस पीड़त परिवार नू इंसाफ देनले सचमों चापा बचन बाद दहां ते सानू एक म करें